प्रैमंत्री अमिच्छा पहुचे जग्दलपुर्व स्थ्रियारपीफ के स्थापना दिवस पर किया वीरों का सम्मान नागरिक सामन जस्य कारिकरब में सुनी ग्रामीनों की समस्या दिनेशिंग चंदेल ने सुनी लोगों की समस्या है दंतेवाड़ा के दो मजदूरों की तलंगाना में हुई मौत बड़े भाई को बचाने गए छोटे भाई ने भी गवाई जान कॉंग्रेस ने केंद्र सरकार के खिलाफ खोला मोर्चा नहरू चौक पर दिया एक दिवसी धर्ना शिविर लगा कर सुनी गई लोगों की समस्या हैं ग्रामीडों ने किया शिविर का विरोध नमस्कार मैं उशा भारगाउ स्वागत है आपका प्राइम 36 गड में खबर जगडल बुर्च से है जहां केंद्री ग्रहम मंत्री अमिद्शा जगडल पुर पहुँचे इस दोरान दंतेश्वरी एरपोर्ट पर उनका जोड़दार स्वागत किया गया बतादेगी केंद्रे ग्रह मंत्री अमित शाहा ने अपने बस्तर प्रवास में आज करनपुर पहुँचकर केंद्रे रिजर्व पुलिस बल के जवानों और परिजनों के साथ CRPF के 84 वे स्थापना दिवस कारिकरम में शिर्कत किया और 249 जवानों को शद्धानजली भी दी एक अदब्य सहास और वलिदान की खावना का परिचन देते हुए CRPF के जवानों ने सहादत दी और वो सहादत को अमर रखने के लिए के जवानों के जवानों के जवानों के लिए बहुत ख़वरों का प्रिशा है और आज बहुत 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 बनाई और सुपकाम नहीं देता केंदरी रिजर्फ पुलिस बल 230 बटालियन नेरिली दंतेवाडा ने नागरिक सामंज़स सिकारिकरम का श्रीधनेश सिंग चंदेल ने कमांडेंट 230 बटालियन केंदरी रिजर्फ पुलिस बल के निर्टत्व में आयोजन किया बता दें गाउं अत्यंत नकसल प्रभावित और पिछड़ा इलाका होने से शेत्री ग्रामी नागरिक आधुनिक सुविधाओं से वंचित रह जाते हैं इन अलाकों में होती हैंचांती व्यु MS donn feature को बाहल ने लेकिन जब हमारी चनात्य ओती हैं तो हम दो आयामों में कारे करते हैं पहला आयाम की सांती स्ट्रीरक्षा वापिस आये उसकी बहाली हो दूसरा हम लोग बनीड़त की सरकार की राज सरकार कि प्रवत्त करते हैं इसके पीछे कहीं न कहीं हम बहुत ही ग्रामवास में को दे पाए जिनकी उनको ज़रूत है और उनको पिछले जो मैं वही दंते बाड़ा में जहां तेलंगाना के खमम जिला में काम करने गए दंते वाड़ा जिला के दो मजदूरों की जहरीले गैस के रिशाव की चपेट में आने से मौथ हो गई बता दे दोनों मृतक सगे भाई थे जो की काम के लिए तेलंगाना गए हुए थे और दोनों सगे भाई अंडा कैरेट बनने की फैक्टरी में दुरगटना का शिकार हो गए खबर अंपिका पुर से है जहां जिला प्रसाशन द्वारा गाउं में शिविर लगाकर लोगों की समस्याओं को दूर करने की कोशिश की जा रही है इसी कड़ी में बतौली विकासखंड की गाउं करदना में सिविर लगाया गया जहां सैकडों की संख्या में ग्रामीडों ने शिविर का विरोध करते हुए टेंट और तंबू सहित पुलिस के आला अधिकारियों को भी खदेर दिया बता दे कि जिला के ग्राम चिरंगा में खुलने वाले एलूमीना रिफाइनीडी फैक्टरी के विरोध में लगातार ग्रामीड विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं वहीं अंबिकापुर नगर निगम सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के छेतर में लगातार नया आयाम गणने को अग्रसर है जहां 216 लाग कूडे कचरे से आयका स्त्रोत ढूणने में स्वच्छता दीदियों का एहम योगदान रहा जो डोर टो डोर कच्रा कलेक्शन कर सहर के 20 SLIRM सेंटर में लाकर कच्रे को अलग-अलग किया गया इस वेस्ट मैनेजमेंट को देखने के लिए देश के पाँच राजियों के नगर निगम शेतर में रहने वाले स्वच्छता दीदियों सहित अधिकारियों ने अंबिकापुर की स्वच्छता को देखते हुए तारीफ भी गी खबर जगदलपुर से है जहां मांगों को लेकर स्वच्छता दीदियों के लगतार चल रहे धरने को देखते हुए स्वच्छता दीदियों की मांगे पूरी कर दी गई है बता दें कि मिशन क्लीन सिटी के अंतरगत कारेत महिलाओं ने चक्का जाम किया था और निगम के सामने सारे SLRM सेंटर का कार प्रभावित कर निगम में धर्णा दिया जिससे स्वचिता देदियों के हर्ताल से शहर भी डोर टो डोर कजरा संकलन भी काफी प्रभावित हुआ है आज स्वचिता देदियों के एकटा के कारण नगर निगम के खुप्रभंधन के खिलाप उनकी जीत हुए इनकी लगबग सभी मांगों को मांगा गया है वह समाने सबस्चीतर जहें है जिन कर्मचारों को निकाला गया था उनका निसर्थ बाफशी हुई और ये भी है यह जो प्रसासनी कारवाई हुई है उसके संदर में भी काहिक दिमोदय Menge अगली खबर जांजगीर से है जहां पुलिस ने अंतर जिला चोर गिरों के 9 लोगों को गरफ़तार कर चोरी की 36 मोटर साइकल साइट, कम्प्यूटर, प्रिंटर, लैप टॉप और मोबाइल फोन भी बरामत कर लिया है जिसकी कीमत 17,40,000 रुपे बताई जा रही है, बता दे कि पुलिस ने अंतर जिला चोर के गिरों को कारवाई करते हुए गिरफ़तार कर जेल भीज दिया है पार साथ ये गाडियों का दस्तवेज भी नकली बनाते थे, जिसमें आर्सी बुक, आर्सी कार्ड और इंशरेंस के पेपर होते थे और इसके मारफ़त ये इन जो चोरी की गई गाडियों को बड़ी कीमत पे बेशते थे इनके एकाउन में भी काफी सारा पैसा है जो सीज किया गया है और इनके पास से वो कंप्यूटर भी बरामत किया गया है जिनके माद्यम से प्रिंटी के कारे करते थी वहीं खबीर धाम में जहां सरकार स्कूलों की बहतर सिक्षा को सवारने में करोडों रुपए खर्च कर रही है साथ ही सिक्षा के स्तर को लेकर बड़े बड़े दाव करती है पर जमीनी हकीकत कुछ और ही बया कर रही है बता दे कुछ स्कूल ऐसे है जहां सिक्षक बच्चों को सिक्षा देने के बजाए रसोया का काम करा रहे हैं कबीर धामजिले के बोड़ला विकास खंड के कभीर पत्रा के साशकिय प्रात्मिक स्कूल जहां पढ़ाई के बजाए बच्चों से खाना बनवाया जा रहा है वहां इस्कूल में ऐसी भी सिक्षिका नहीं है जो बच्चों की देख रेकर पढ़ाई करा सके बलकि इस श्कूल में रसोईया के सभी काम स्कूली बच्चों से लिये जा रहे हैं अच्छा सब जन मिल के रांधे हाँ रोजरान था रंधया कहां कहे था अच्छा सब जन में रहे हैं जहां मोधी सर्णेम पर टिपड़ी मामले में कॉंग्रेस के पूर्वराष्टी अध्यक्ष और सांसद राहूल गांधी को दो साल की सजासुदाय जाने के बाद कॉंग्रेस पार्टी ने केंद्र सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है वहीं कॉंग्रेस ने मासमुंजला मुख्याले स्थित नहरू चौक पर एक दिफसी धर्णा दिया कॉंग्रेस पताधिकारियों और कारिकरताओं ने हातों में राहूल गांधी की तस्वीर लेकर विरोज जताया और साथ ही कॉंग्रेसियों ने आरोप लगाया कि केंद्र सरकार तरह तरह की हदकंडे अपना कर राहूल गांधी को निशाना बना रही है काम चालू किया गया है इसके लिए हम यहां एक दिशी मांधारन करके उनका विरोध करते हैं कि कांग्रेस के नेताओं यह उपक्त के नेताओं को यह सरकार भारती जनते पल्टी का परिसान करना बन करें अन्यत्या इन्हें भारत की जनता इट से इट वाले जवाब देगी और इनका जो अहंकार है उसको खतम कर देगी हम सब आज हमारे नेता मानने से राहूल गांधी जी से समर्थन में यहां पर मौन सुपरिती देते हुए यह आज जो धरना परदर्शन कर रहे हैं जिसमें आप देख रहे हैं भारती जनता पार्टी की इस तरह से केंद्रे में बैड़े मोधी सरकार के द्वारा हमारे नेता को परिशान किया जा रहे हैं उनके घर में पुलिस भेजी जा रहे हैं उनके सदस्कता को समात्त करनी की बात कहीं जा रहे हैं और जो सच वो कह रहे हैं हम सब गांधी वाधी विचारधारा के लोग हैं और गांधी वाधी विचारधारा के लोग सब चिरा पे करते हैं और आज हम सब इसी खेत्र को ले करके इसी निंदा प्रस्ताव पारिश करते हैं और हमारे जो सम्माने नेता राहूल गांदी जी और कांग्रेश के सभी जो हमारे वरिष्ट नेता जिनके घर में एडी बेजा जा रहा है जिनके घरों पर देशर दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें प्राइम टीवी नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार